हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ क्रिसमस स्पेशल बिना ओवन, बिना egg और बिना रम के dry fruit cake, जो कि बनाने में बहुत ही आसान होता है और खाने में बहुत ही टेस्टी। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए पहले मैंने एक बाउल में वन कप मिल्क पाउडर लिया है। फिर मैंने उसमें one upon four cup oil use करा है। ऑयल डालने के बाद मैंने इसमें one table spoon salted butter डाला है। इसके बाद मैंने इसमें वन अपॉन फोर टी स्पून इलायची पाउडर ऐड करा है, जिससे इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। इलायची ऐड पाउडर ऐड करने के बाद मैंने इसमें हाफ का पाउडर शुगर ऐड किया है। पाउडर शुगर के बाद हम इसमें रोज़ एसेंस डालेंगे, जो लगभग मैंने one upon four teaspoon add किया है। इसके बाद हम इन सारे सूखे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करेंगे। हम पहले इस केक में सारे सूखे इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करेंगे। इसके बाद मैंने इसमें वन कप मैदा ऐड करा है। वन कप मैदा ऐड करने के बाद इसमें मैंने बेकिंग पाउडर ऐड करा है, जो कि मैंने वन टीस्पून डाला है। अब हम इसे फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर मैंने इसमें one upon four teaspoon baking soda add करा है। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें हाफ कप मिल्क ऐड करेंगे। मिल्क ऐड करने के बाद हम इसे विस्कर की हेल्प से अच्छे से मिक्स करेंगे। आपको इस बात का खासकर ध्यान रखना है कि दूध आप थोड़ा-थोड़ा करके ही डालें। अगर आप एक साथ डाल देंगे तो आपका जो बैटर है वो गीला भी हो सकता है। इस वजह से हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके ही बैटर ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। और आपको एक लम्स फ्री बैटर बनाना है। और आपको इस बात का ध्यान रखना है कि मैं इसमें जब दूध ऐड कर रही हूँ मिक्स करते टाइम मैंने इसे एक ही डायरेक्शन में मिक्स करा है। आपको इस बात का खासकर ध्यान रखना है कि आप इसे एक ही डायरेक्शन में ही मिक्स करते जाएं। और देखिए हमारा बैटर तैयार हो गया है। और देखिए बैटर की कंसिस्टेंसी कितनी एकदम स्मूथ हो गई है और इसमें एक भी लम्प्स नहीं है। आपको इसी तरह की कंसिस्टेंसी रखनी है। इसके बाद हम एक केक मोल्ड लेंगे। मेरे पास एल्यूमिनियम का केक मोल्ड है, उसे मैंने बटर से ग्रीस कर लिया है, जिससे कि हमारा केक उसमें टिन में चिपके नहीं। इसके बाद इसके ऊपर हम मैदा भी डस्ट करेंगे, जिससे कि हमारा केक आसानी से मोल्ड से निकल जाएगा। आपको इन छोटी-छोटी बातों का खासकर ध्यान रखना है। अगर आप इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो आपका केक एकदम स्पंजी और टेस्टी बन के निकलेगा। और लीजिए मैंने इसको मोल्ड को मैदे से अच्छे से डस्ट कर लिया है और हमारा मोल्ड अच्छे से तैयार हो गया है। अब हमने जो बैटर बनाया था वो हम इस मोल्ड में ट्रांसफ़र कर देंगे। और देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कितनी फ्लोई है। और, और मैंने जो आपको मेज़रमेंट बताए हैं आपको उन मेज़रमेंट का खासकर ध्यान रखना है, तभी आपका केक एकदम परफेक्ट बनके तैयार होगा। इसके बाद हम इस मोल्ड को थोड़ा टैप करेंगे, जिससे कि इसमें थोड़ा जो बबल्स होंगे वो निकल जाएँगे। फिर मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा बादाम और काजू को छोटा छोटा चॉप करके ऐड करा है। आप चाहे तो इसमें और ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं, लाइक चेरीज भी आप डाल सकते हैं और आप अखरोट डालना चाहे तो वो भी डाल सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड है। और मैंने इसे अच्छे से गार्निश कर दिया है बादाम और काजू से। अब इसे बेक करने के लिए हमारे पास ओवन नहीं है तो हम एक कढ़ाई लेंगे। उस कढ़ाई में मैंने वन कप सॉल्ट ऐड करा है। ये सॉल्ट मेरा पहले का यूज़ करा हुआ है, इसलिए ऐसा हो रहा, ऐसे कलर का है। और हम इसे अच्छे से फैला देंगे कढ़ाई में। फिर मैंने एक स्टैंड रखा है जो नॉर्मली सभी घरों में मिल जाता है। इसके बाद हम इसे कवर करके रख देंगे प्री हीट होने के लिए। लीजिए, हमारे अभी आठ मिनट का प्री हीट हो गया है। इसके अब हम अपना जो केक मोल्ड है वो हम इसमें रख देंगे। इसके बाद इसे हम प्लेट से कवर कर देंगे। मैंने इसे लगभग लो से मीडियम फ्लेम पे 30 से 35 मिनट तक कवर करके बेक किया है। और फिर मैंने कम से लगभग मैंने 35 मिनट के बाद इसे खोल के देखा है और लीजिए हमारा केक बन के तैयार हो गया है। अब हम इसे एक टूथपिक की हेल्प से चेक करेंगे। अगर टूथपिक एकदम क्लियर निकली है तो इसका मतलब हमारा केक बन के तैयार हो गया है। अब हमें केयरफुली इस मोल्ड को कढ़ाई में से निकालेंगे और इस केक को हम लगभग मैंने 15 से 20 मिनट ठंडा होने के लिए रख दिया है। अब हमारा केक अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हम इसे प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। देखिए मैं जिस तरह से इसे ट्रांसफ़र कर रही हूँ आपको वैसे ही करना है। ट्रांसफ़र करते टाइम इसे आप हल्का सा टैप करिए जिससे कि हमारा केक मोल्ड से अलग हो जाएगा। और देखिए हमारा केक कितना अच्छा बन के रेडी हुआ है। अब आप इस केक को कट करके क्रिसमस पर अपने बच्चों को सर्व करिए, उन्हें ये केक बहुत ही पसंद आएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।